दोस्तो अपने अगर हमारे चैनल अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज प्लीज सब्सक्राइब कर ले और बगल वाले गंटे को भी दबा दें क्योंकि हम लाते रहते हैं नेने बिजनिस आइडियाज और नेनी जनकारी क्यों आपके लिए इसलिए हमारे देश का विकास भी काफी तेजगत इसे हो रहा है और जहां डेवलप्मेंट होगी वहां नट और बोल्ट की जुरूत जरूर होगी क्योंकि नट और बोल्ट ही जोडने का काम करता है Nut & Bolt सभी इंडस्ट्री में यूज की जाते हैं चाहे आपको गर बनाना हो या कोई फैक्ट्री चाहे कोई गाड़ी बनाना हो या कोई मसीन Nut & Bolt सभी इंडस्ट्री का मूल हमें क्योंकि बिना Nut & Bolt हम कुछी manufacture या assemble नहीं कर सकते हैं इसलिए इस बिजनेस की बयार में बड़ी दिमांड है और इस बिजनेस में completion ना के बराबर है यह हम इसा चलने वाला बिजनेस और इस बिजनेस से जरी आप अच्छी कमाई कर सकते हैं तो दोस्तों इस बीडियो में हम जाने हैं कैसे अपना खुद का Nut & Bolt का manufacturing बिजनेस से स्टार्ट कर सकते हैं उसके लिए पौन कौन से रोमेटरील की जरूत होगी पौन कौन से machine की जरूत होगी हम machine कहां से करीब सकते हैं हम कैसे माल प्यार कर सकते हैं टोटल कितनी लागत आएगी और अब कितना मुनाफर कमा सकते हैं वीडियो देखते हैं दोस्तों सबसे पहले मैं आपको बता दूँ कि इस बिजनेस को शुरू करने के लिए आपको साथ से 8 लाख रुके की जरूत होगी और इतने पैसों में आपको इस बिजनेस में लगने वाली सारी machines आ जाएंगी जिसके अंदर आपके दूसरे सारे खर्च याते हैं जैसे की raw materials, labor, production और day-to-day activities के खर्चे और इसके लिए आप working capital loan यानी overdraft या cash aid facility के अंतरगात अपाइक कर सकते हैं आजकल गवर्मेंट भी manufacturing business को काफी बढ़ावा दे रही है इसलिए सरकार दोरा चलाया जा रहा है ये उजनाओ के अंतरगात आपकलोन के लिए भी apply कर सकते हैं चलिए दोस्तों हम जानते हैं कि इस business के लिए में कौन कौन से machine और raw materials की जरुत होगी दोस्तों nut bolt making business में यूज में लाया जाने वाला main raw materials 2 mm से लेकर 50 mm तक की mild steel rod या 2 mm से लेकर 50 mm तक की hexagonal mild steel rod है ये rod आपको steel, copper या aluminium की भी मिल सकती है बजार में इसके अलावा acid, lubricant और कुछ दूसरी congeneral items जैसे की चूना और लखडी की बुस्ती और कुछ packaging materials की जरुत होती है जैसे juice या plastic बोरिया इत्यादी, आपको जी side के nut या bolt बनाने हो उस side के हिसाब से आप steel या दूसरे rod का order कर सकते हैं उपने production के हिसाब से rod खरीब सकते हैं चुकि nut और bolt का use अलग-अलग machine को बनाने में building, गाड़ी, हवाई-जाज, railway इत्यादी में किया जाता है इसलिए इनकी quality के business धियान रख जाना बहुत जोड़ी है ताकि इनके घिसने या धीला होने पर किसी प्रकार की कोई दुरगटना ना हो जहां तक nut और bolt की quality का सवाल है इसके लिए BIS ने IS specification दरदारित की है इसलिए आपको चाहिए कि nut और bolt की manufacturing दिये हुए specification के हिसाब से ही है वैसे nut bolt making business में use में किया जाना वाला main raw material mild steel rod है जिससे TMT technology के यूज के बनाए जाता है जिससे आपके दोरा बनाएगा nut और bolt की quality अच्छी होती है आपको market में लगने वाले size के nut और bolt की बनाने के लिए raw material का stock अपने पास रखना होगा जैसे की 6 mm, 8 mm या 10 mm के rod या फिर जिस size का order आप लेते हैं उस size के हिसाब से raw material आपको खरीदने पड़ेंगा दोस्तों इस business के start करने के लिए हमें कुछ machines की जरूत होती है जैसे की bolt बनाने के लिए हमें चाहिए double stroke cold head forging machine और head trimming machine और thread rolling machine और steel polishing barrel bolt बनाने के लिए main ये 4 machine की जरूत होती है और वही nut making के लिए हमें machine चाहिए होती है automatic forming machine, lubricant और coolant pump के साथ और साथी साथ nut packing machine दोस्तों bolt बनाने के लिए mainly double stroke forging machine की जरूत होती है ये machine single stock या double stock में marketing मिलती है जिसके जरी आप हर size के bolt बना सकते हैं जैसे कि 3-4 inch या फिर आपको अगर screw भी बनाना हो जो बिना nut के use की जाते हैं तो आप इस machine के जरू भी बना सकते हैं आप bolt से मिलते जुलते product भी इस machine के जरीए बना सकते हैं ये machine अपको बजार में semi-automatic और semi-automatic में मिल जाएगी इस machine में हमें जितनी मोटाई का bolt बनाना हो उस size के steel rod का एक सीरा इस machine में लगाना होता है और machine में उस size की setting कर देनी होती और machine खुद बखुद उस size के bolt बनाना शुरू कर देती दोस्तों इस machine के जरीए आप एक मिनट में 40-80 बोल्ट बड़ी असानी से बना सकते हैं मार्केट में अलग-अलग capacity के machine से विलेबल है इसलिए जैसे machine की capacity होती है उसके हिसाब से उसका production होता है ठीक वैसे ही nut बनाने के लिए mainly automatic nut forming machine की जुरूत होती है जिसके जरीए आप एस бес तील के रॉट को nut forming machine के जरीए size के हिसाब से खाट लिया जता है आपको जिस size का nut बनाना हो उस size के rod machine बनादे और फिर उसके हिसाब से machine से उस सहेटिंग कर दें पिर यह machine उस size के हिसाब से nut बनाना व्पोल कर देगी machine production श्रूर कर देती है और ऋसके बाद किवल बने हुए बोल्ट को अलग कर लेणा हुता है दोस्तों उसके बाद रेवbane in if the दौ्ड ने डालना होता है जिसमें हम बने मड़ी बौल्ड के साथ लकडियुक्ट सी का ये से को बोल्ट में थोड़ी signing आ जाती है और वो देखने में अच्छी लगना लगती है उसके बाद हमें उस बोल्ट को head trimming machine में डालना होता है जिसके ज़िए bolt का head यानि जो उपली सीरा होता हो shape में आ जाता यह machine एक-एक bolt की head को उसके actual shape में ला देती है उसके बाद हमें सारे bolt को thread rolling machine में डालना होता है जिसके बाद वह machine उसके नीचे के सीरे को shape में इला देती है ताकि कि किसी bolt का कोई सीरा टेड़ा न रहे और वह बिल्कुल shape में रहे और उसकी quality भी बिल्कुल अच्छी रहे उसके बाद हम इस machine से निकले bolt को जूट या रस्ती से बने बोरे या packet में pack कर बेचने के लिए देते हैं हम इसी तरह दोस्तों अलग-अलग size के bolt, screw या और भी दूसरे product बना सकते हैं वही nut बनाने के लिए nut forming machine के दुवारा nut को उसके size में काट लिये जाता है इस machine में अलग-अलग size की punching die लगती है जिसके ज़री हम अलग-अलग size के nut को बना सकते हैं यह die हम जहां से machine खरीदेंगे वहीं से मिल जाएगे इस machine में भी ठीक वैसे हैं यह steel rod का packet nut forming machine के सामें रखना होता है और उसका एक सीरा machine में लगा देना होता है उसके बाद यह machine steam rod उसके हिसाब से काटके nut का मेरिकर्चिन शुरू कर देती है उसके बाद हम त्यार nut को nut tapping machine में डालते हैं और nut tapping machine के जलिए हम इसके अंदर के छेद या चूडियों को अच्छे सेख देते हैं ताकि वह slip ना करें और इसके बाद इन सारे nut को steel policy barrel में डालके अच्छे से चमका लेते हैं और फिर इन्हें जूट या प्लास्टिक के बोरे में पैकर बेचने के लिए बेज देते हैं मसीन खरने देंगे ट्रेनिंग भी आपको वहीं से मिल जाई है साथ ही साथ अपने एरिया के मार्केट में देने की मार्केट में इस तरह के nut और बोल्ट की ज्यादा डिमांड है और उसके हिसाब से अपने machine और raw materials का selection करें और साथ ही साथ आपके द्वारा त्यार nut और बोल्ट को market में बेचने के अलावा अलग अलग company से contact करने की कोशिस करें ताकि आप वो अच्छा order मिल सके और अब ज्यादा ज्यादा मुनाफ़क हमासे गार मुनाफ़क हमासे झाल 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 याल प्रश्चा अगर अब हमारे चानल को पहनी वर्द देख रहे हैं तो हमारे चानल को सब्सक्राइब कर लिजिए और बेल आइकन को भी दबा लिजिए इस्ते हमारे चानल पर जो भी वीडियो अफ्लोड किये जाएंगे उसकी सूचना आपको मिल जाएंगे कि दोस्तों इस बुडियो में इतना है नहीं करता हूं कि अपनी बुड़ी जूर पसंद आई होगी तो प्लीज वुडियो को लाइक और सेर करना ना पुलिए और चैनल को सब्सक्राइब करें ताकि नहीं ने बिजनस आडियेस पूंचे सबसे पहले आपके पर